Hello guys, welcome to SONY ONLINE CLASSES. आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे स्तरीकृत प्रतिचयन या वर्गीय सैंपल प्रणाली या स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग मेथड क्या होता है। ये जो मेथड है ना, प्रथम दो विधियों का सम्मिलित रूप है, इसलिए इसे कभी-कभी मिश्रित विधि भी कहा जाता है। इसके अनुसार सबसे पहले समग्र को कोई सजातीय वर्गों में विभाजित किया जाता है, यानी कई सजातीय वर्गों में से हम डिवाइड कर सकते हैं। फिर प्रत्येक वर्ग में निश्चित संख्या में इकाइयाँ दैव निदर्शन आधार पर चुन ली जाती है। इस प्रकार वर्गों के विभाजन तथा प्रत्येक वर्ग से इकाइयों की संख्या निश्चित करने में तो सविचार निदर्शन विधि का उपयोग किया जाता है। वर्गों का निर्माण कैसे होता है? वर्गीय विधि की सफलता वर्गों के उचित चुनाव पर निर्भर रहती है। यदि वर्गों का चुनाव उचित रूप से किया गया है तो थोड़ी सी इकाइयाँ भी प्रतिनिधि सैंपल का काम कर सकती है। वर्गों के निर्माण में निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। जैसे फर्स्ट पॉइंट है, सबसे पहले हमें इस बात का पता लगाना चाहिए कि अनुसंधान यानी रिसर्च का जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड कौन-कौन से क्वालिटीज़ हैं जिनके आधार पर समग्र का वर्गीकरण किया जा सकता है। सामान्य रूप से पाए जाने वाले गुण, क्षेत्र, आय, लिंग इत्यादि होते हैं तथा इन्हीं के आधार पर पहले समस्त समूह को वर्गीकृत किया जाता है। वर्गीकरण के आधार पर गुणों के चुनाव से इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वे समस्या के अध्ययन के लिए महत्वपूर्ण हो। नेक्स्ट जो इसका पॉइंट है, प्रत्येक वर्ग का आकार इतना बड़ा हो कि उसमें से इकाइयों का चुनाव दैव निदर्शन विधि द्वारा हो सके। यदि वर्ग में इकाइयों की संख्या कम होगी तो दैव निदर्शन का उपयोग करने में कठिनाई होगी। नेक्स्ट जो पॉइंट है, वर्गों का निर्माण इस प्रकार करना चाहिए कि एक वर्ग में आने वाली सभी इकाइयाँ सजातीय तथा समान हो, परंतु वे दूसरे वर्गों की इकाइयों से अलग हो। नेक्स्ट पॉइंट, जहाँ तक हो सके प्रत्येक वर्ग से उतनी ही इकाइयाँ चुनी जाए जिस अनुपात में वर्ग की कुल इकाइयाँ समग्र में हैं। इस प्रकार यदि किसी सामाजिक समूह में समूह में पढ़े लिखों का प्रतिशत 75% है तो सैंपल में भी पढ़े लिखे लोगों के वर्ग से कल सैंपल की इकाइयों में 75% चुने जाएँगे। वर्गीय निदर्शन प्रणाली के कितने टाइप्स पाए जाते हैं? तो मेनली इसके थ्री टाइप्स है। पहला है सानुपातिक वर्गीय निदर्शन, नेक्स्ट है असानुपातिक वर्गीय निदर्शन एंड नेक्स्ट भारयुक्त वर्गीय निदर्शन। सानुपातिक वर्गीय निदर्शन क्या होता है? इस विधि के अनुसार प्रत्येक वर्ग में से इकाइयाँ उसी अनुपात में चुनी जाती है जिस अनुपात में वर्ग की कुल इकाइयाँ समग्र में हैं।
नेक्स्ट जो इसका टाइप्स है, असानुपातिक वर्गीय निदर्शन। इस विधि के अनुसार प्रत्येक वर्ग में से समान संख्या में इकाइयाँ चुनी जाती है। इसी प्रकार यदि विभिन्न वर्गों में इकाइयाँ समान संख्या में नहीं है तो उनकी संख्या सैंपल में असानुपातिक हो जाएगी। इसे नियंत्रण निदर्शन प्रणाली भी कहा जाता है। नेक्स्ट जो इसका टाइप्स है, भारयुक्त वर्गीय निदर्शन। इस विधि के द्वारा असानुपातिक वर्गीय निदर्शन के दोष दूर किए जाते हैं। इस प्रकार के सैंपल में दोनों सानुपातिक एवं असानुपातिक संख्या में इकाइयाँ चुनी जाती है, परंतु बाद में अधिक संख्या वाले वर्गों की इकाइयों को अधिक भार प्रदान करके उनका प्रभाव अधिक बढ़ा दिया जाता है। भार प्राय उसी अनुपात में प्रदान किए जाते हैं जिस अनुपात में आने वाले इकाइयाँ कुल समूह में होता है। वर्गीय निदर्शन के गुण भी होते हैं, यानी क्या क्या उसके मेरिट्स है, इस पर डिस्कस करेंगे। फर्स्ट जो इसका मेरिट है, इसके द्वारा सैंपल निकालने वाले को सैंपल के चुनाव में अधिक नियंत्रण प्राप्त हो जाता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है, यदि वर्गीकरण उचित रूप से किया गया है तो प्रतिनिधि सैंपल का चुनाव अपेक्षाकृत थोड़ी इकाइयों में हो सकता है। इसके विपरीत दैव निदर्शन में प्रतिनिधित्व का गुण तभी प्राप्त होगा जब पर्याप्त संख्या में इकाइयाँ चुनी जाएगी। नेक्स्ट जो इसका मेरिट्स है, इकाइयों का प्रतिस्थापन अत्यंत सुविधाजनक हो सकता है यदि आरंभिक सैंपल का कोई व्यक्ति ऐसा है जिसमें किसी कारण संपर्क नहीं हो सकता है तो उसके स्थान पर उसी वर्ग का दूसरा व्यक्ति चुना जा सकता है। नेक्स्ट जो इसका मेरिट्स है, वर्गीकरण द्वारा सैंपल इस प्रकार भी चुना जा सकता है कि सैंपल की अधिकांश इकाइयाँ भौगोलिक रूप से केंद्रित हो। इकाइयों के भौगोलिक रूप केंद्रित होने से समय और धन उसी दोनों की बचत होती है। तो ये सारे मेरिट्स है। इसके साथ ही वर्गीय निदर्शन के डी मेरिट्स भी यानी दोष भी है। फर्स्ट जो है, यदि अनुचित अथवा अनुपयुक्त वर्गीकरण किया गया है तो सैंपल में अभिनति उत्पन्न हो सकती है तथा चुने हुए सैंपल में किसी विशेष वर्गों की इकाइयों बहुत अधिक या बहुत कम हो सकती है। इस प्रकार उसका प्रतिनिधित्वपूर्ण होने का गुण नष्ट हो जाता है। नेक्स्ट जो इसका डीमेरिट है, प्रतिनिधित्वपूर्ण होने के लिए सैंपल का सानुपातिक होना आवश्यक हो जाता है। दैव निदर्शन में यह अनुपात अपने आप प्राप्त हो जाता है। नेक्स्ट, यदि वर्गों से चुनाव असानुपातिक आधार पर किया गया है तो बाद में भार का प्रयोग करना पड़ता है। भार का प्रयोग करने में व्यक्तिगत अभिनति का प्रभाव पड़ सकता है तथा अनुचित भार प्रदान करने से सैंपल प्रतिनिधित्वहीन बन जाता है। नेक्स्ट जिसका डीमेरिट है, वर्गों के बन जाने के बाद भी एक ही इकाई को विशेष वर्ग में रखने में कठिनाई पड़ सकती है। यदि वर्ग पूर्णतः स्पष्ट नहीं है तो यह निश्चय करना बड़ा कठिन हो जाता है कि किस इकाई को किस वर्ग में रखा जाए।
तो गाइज इस वीडियो में हम देखें कि स्तरीकृत प्रतिचयन या वर्गीय सैंपल प्रणाली या स्ट्रेटिफाइड मेथड क्या होता है। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। जय हिंद।